गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स कल हमने ड्यूअलिटी का कंसेप्ट पढ़ा था कि कैसे जो पार्टिकल है वो वेव नेचर और पार्टिकल नेचर शो करता है। आज हम अपना नया टॉपिक स्टार्ट करते हैं हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल तो ये दोनों जो कॉन्सेप्ट्स थे वो इम्पोर्टेंट हैं। तो आज हम अपना दूसरा कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं। तो देखिए हाइजेनबर्ग ने क्या कहा था कि जो पोजीशन है और मोमेंटम है किसी भी पार्टिकल का, अगर हम एक साथ साइमल्टेनियसली पोजीशन और मोमेंटम को फाइंड आउट करें तो हम बिल्कुल उसकी एग्जैक्ट डिटर्मिनेशन नहीं कर सकते। ठीक है ना? It is impossible to measure simultaneously the position and momentum of a small particle with absolute accuracy और सर्टेनिटी यानी कि जो हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी का जो कॉन्सेप्ट है, ये मतलब डे टू डे लाइफ में नहीं लगता एवरीडे लाइफ में ये कॉन्सेप्ट नहीं लगेगा क्योंकि हम मैक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टी से पार्टिकल से डील करते हैं। ठीक है तो ये हाइजेनबर्ग प्रिंसिपल अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल है, ये छोटे पार्टिकल इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन इनके लिए लगता है। ठीक है, दोबारा से इन्होंने क्या कहा था कि एक साथ साइमल्टेनियसली और बिल्कुल सही, बिल्कुल सटीक, हम पोजीशन और मोमेंटम किसी भी पार्टिकल की नहीं बता सकते, इतनी सी बात। ठीक है, तो उसके बाद इन्होंने ये डेल्टा एक्स, ये क्या है, अनसर्टेनिटी इन पोजीशन, और ये डॉट का मतलब क्या है, प्रोडक्ट, और ये डेल्टा पी एक्स क्या है, मोमेंटम में अनसर्टेनिटी। ये डेल्टा का मतलब क्या होता है, एरर, अनसर्टेनिटी, जिसको हम एरर को हम केमिस्ट्री की टर्म्स में अनसर्टेनिटी बोल देते हैं। तो ये अनसर्टेनिटी इन पोजीशन और अनसर्टेनिटी इन मोमेंटम, इन जो इन दोनों का जो प्रोडक्ट है वो एच ओवर टू पाई के बराबर तो आएगा ही, इससे ज़्यादा भी आ सकता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, बहुत ध्यान से ये फॉर्मूला आपको देखना है कि delta x multiply delta P x greater than equal to h over four four pi. ठीक है, तो मोमेंटम क्या होता है, एम वी, तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं delta x dot m delta v, क्योंकि मोमेंटम एम वी होता है। मास में तो कोई एरर आना नहीं है, एरर तो वेलोसिटी में ही आना है। Greater than equal to h over four pi, इस एम को हम यहाँ भी लेके जा सकते हैं, तो क्या बन जाएगा, delta x into delta v greater than equal to h over four pi m. तो ये चीज भी आपको आनी चाहिए। तो यहाँ से दूसरे दूसरी स्टेटमेंट हम बना सकते हैं। ठीक है, तो ये था हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी का कॉन्सेप्ट। ठीक है, कि हम एक ही समय एक साथ और बिल्कुल सही पोजीशन और मोमेंटम किसी भी पार्टिकल की नहीं बता सकते, किसी स्मॉल माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल की। अब कार बस की बात करें, बॉल की बात करें तो उनकी बता सकते हैं, वो सिग्निफिकेंट है, लेकिन छोटे पार्टिकल के लिए एरर आएगा ही आएगा, और वो एरर कितना, एच ओवर फोर पाई से ज़्यादा भी आ सकता है और बराबर भी आ सकता है। इतना तो एरर आएगा ही दोनों का मल्टीप्लाई करके।
अब नेक्स्ट हम देखते हैं what is the probability of finding the electron in given space. मतलब जो प्रोबेबिलिटी है वो बेस्ट पॉसिबल डिस्क्रिप्शन दे सकती है किसी भी सिचुएशन की, ठीक है, जिसको कि सर्टेनिटी जो है वो डिफाइन नहीं कर सकता। जैसे कि अगर हम बात करें कि कोई दिन है और बिल्कुल बादल लग रहे हैं, हमें लग रहा है कि बारिश आने वाली है, यानी कि बारिश आने का चांस है, ठीक है, प्रोबेबिलिटी है, कोई ज़रूरी नहीं है कि बारिश आएगी या नहीं आएगी, तो इसको बोलते हैं प्रोबेबिलिटी। ये प्रोबेबिलिटी का कंसेप्ट जो आता है ये क्वांटम मैकेनिकल मॉडल में ही आता है, ठीक है। तो प्रोबेबिलिटी को आपको पता होना चाहिए कि मतलब क्या होता है। तो जो बोर है उन्होंने तो क्या बताया था, फिक्स सर्कुलर पाथ बताया था कि इलेक्ट्रॉन जो है वो फिक्स, फिक्स सर्कुलर पाथ पे घूम रहा होता है, उसका कुछ डेफिनेट पोजीशन और डेफिनेट मोमेंटम होता है इलेक्ट्रॉन का, लेकिन उस चीज़ को रिप्लेस कर दिया गया किस कंसेप्ट से, प्रोबेबिलिटी के कंसेप्ट से, ठीक है। मतलब कि पोजीशन और मोमेंटम को हमने अब देख ही लिया था अनसर्टेनिटी में, तो अब हम डिफाइन करते हैं प्रोबेबिलिटी के बारे में, ठीक है। जैसे देखिए हाइड्रोजन की अगर मैं बात करूं, हाइड्रोजन में आपको पता है हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर क्या होता है, वन, ठीक है ना। तो इसमें कितने इलेक्ट्रॉन, वन ही इलेक्ट्रॉन होता है। तो ये इलेक्ट्रॉन कहाँ पे, ये न्यूक्लियस है, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ भी हो सकता है, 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 यहाँ भी, यानी कि प्रोबेबिलिटी यहाँ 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 ऐसे इस तरह से होता है ये एक इलेक्ट्रॉन। तो जब हम पिक्चर देखते हैं इसकी, तो इस तरह से हमें पिक्चर मिलती है कि जो एक इलेक्ट्रॉन है वो कहीं भी हो सकता है, लेकिन उसका ये जो ये बाउंड्री है ये डिफाइन है कि इससे, इससे आगे नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इसी से ही कॉन्सेप्ट डेवलप होता है किसका, ऑर्बिटल का, ठीक है। तो ऑर्बिटल क्या होता है, the space around the nucleus where probability of finding electron is maximum, ठीक है। अभी ये ऑर्बिटल, अ, जैसे हम हाइड्रोजन के ये से एक इलेक्ट्रॉन की बात करें तो ये वन एस में होता है। ये वन एस क्या है, वन क्या है, इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। बस यहाँ पे आपको एस का पता होना चाहिए कि वो जो एक इलेक्ट्रॉन है वो कौन से ऑर्बिटल में है, एस ऑर्बिटल। और एस ऑर्बिटल इस तरह से होता है न्यूक्लियस के अराउंड ये। तो क्या है, orbital space around the nucleus where probability of finding electron is maximum. अब और भी तरह के ऑर्बिटल होते हैं। ऑर्बिटल क्या, एस भी हो सकता है, पी भी हो सकता है, डी भी होता है, एफ भी होता है, जी एच आई जे के, कितने भी हो सकते हैं, लेकिन हमारे अपने को इनके बारे में पता होना चाहिए, एस पी डी और एफ। एस ऑर्बिटल की जो शेप होती है, यहाँ पे देखा ही था एक इलेक्ट्रॉन, ये इस तरह से गोल मटोल सा होता है। पी की बात करें, पी की जो पी ऑर्बिटल की शेप होती है वो है इस तरह से होती है, डम्बल शेप बोलते हैं इसको। डी की बात करें, डी की डबल डम्बल, दो डम्बल है ना, देखिए। तो आपको इन इसके बारे में एफ की बात नहीं करते, फ्यूज शेप होता है, ठीक है, कॉम्प्लिकेटेड सा है, इसकी बात नहीं करेंगे। और एक ऑर्बिटल को हम इस तरह से ऐसे बॉक्स में दिखाते हैं, और एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, दो इलेक्ट्रॉन।
एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन आते हैं और इस तरह से शो करते हैं, एक ऊपर की तरफ और एक नीचे की तरफ। ऊपर की तरफ को हम बोल देते हैं क्लॉकवाइज। अगर ऊपर वाला क्लॉकवाइज रोटेट करा, क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन होता है वो इस तरह से अपनी एक्सिस पे भी, एक तो ऐसे भी घूमता है, ठीक है ना, चारों तरफ घूमता है, और एक अपनी एक्सिस पे भी घूमता है, ठीक है। तो वो अपनी एक्सिस पे क्लॉकवाइज घूम, क्लॉकवाइज भी घूम सकता है और एंटी क्लॉकवाइज भी घूम सकता है, ठीक है। तो ऑर्बिट वाला जो कॉन्सेप्ट था, ऑर्बिट, वो बोर ने दिया था, और ऑर्बिटल अभी यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं। तो ऑर्बिट और ऑर्बिटल का डिफरेंस एक टेबुलर फॉर्म है, वो मैंने दे दिया है, उसे आप एक बार देखना।